ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
नमस्कार दोस्तों, मैं rakesh kumar. आपने अब तक आदिपुरुष का ट्रेलर देख लिया होगा, दिल पर हाथ रख के बताइए आपको क्या लगा। आपने जितने भी किरदार देखे हैं आपको देखकर यही लगा होगा कि रावण में लाख बुराइयां थी, परंतु इतना बुरा तो नहीं था जिस तरीके से आदिपुरुष फिल्म के ट्रेलर में रावण को दिखाया गया है। इस फिल्म को लेकर अब विवाद बना हुआ है। विवाद की आखिर पूरी वजह क्या है वो भी मैं बताऊंगा, और कौन सी ऐसी कमियां हैं जिसके कारण इस फिल्म का विरोध किया जा रहा है या फिर जानबूझकर की गई है। क्योंकि आजकल हिंदू मुसलमान कर दीजिए वो टीआरपी अपने आप बन जाती है। मुझे लगता है कि इस बात को अब राजनेता से ज़्यादा डायरेक्टर अच्छी तरीके से समझने लगे हैं। आप ये फिल्म देखेंगे तो इस फिल्म के ट्रेलर को देखकर आपको लगेगा कि ये तो कोई वीडियो गेम चल रहा हो, जिस तरीके से हनुमान और रावण उछल रहे हैं उसे तो यही लग रहा है।
No! God, please, no! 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 No!
परंतु सबसे पहले इसके विवाद की जड़ में हम जाते हैं। पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस फिल्म का डायरेक्टर मुसलमान नहीं है, हिंदू है, ओम जी राउत। वहीं पर इस फिल्म को लेकर जो सबसे बड़ा विवाद है वो विवाद है हनुमान जी को लेकर। हनुमान जी को चमड़े के वस्त्र पहनाए गए हैं। जिस तरीके से हनुमान जी को दिखाया गया है, उनके चेहरे का हाव भाव थोड़ा सा बदला गया है। उनके चेहरे पर दाढ़ी इस तरीके से रखी गई है जैसे लगे कि कोई मुगल आक्रांता हो। उनकी दाढ़ी इस तरीके से रखी गई जैसे कोई मुसलमान हो, मूंछें नहीं हैं। यानी कि पूरी तरीके से इस फिल्म को एक प्रकार से मुगल शासकों द्वारा जैसे कोई बनाई गई हो, उनके किरदार हो, इस तरीके से दिखाया गया है। लोग इसका विरोध कर रहे हैं कि आप हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि हनुमान जी की वेशभूषा कैसी थी, परंतु आप कैसे दिखा रहे हैं। वहीं पर रावण को लेकर भी काफ़ी विवाद खड़ा हुआ है कि रावण में लाख बुराइयां थी, परंतु इतना बुरा नहीं था जिस तरीके से इस फिल्म में दिखाया गया है। हाँ, इस फिल्म में सीजीआई और वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, परंतु वो तो अच्छी तरीके से दिखाना चाहिए था, परंतु आपने कैसा दिखाया है। रावण के लंबे बाल गायब है, रावण के आज के मॉडर्न ज़माने के वो खड़े, ऐसा लगता है कि जेल लगा के बाल खड़े किए गए हैं, ऐसा बनाया गया है। और चेहरे के हाव भाव में अहंकार तो दूर दूर तक नहीं है। ऐसा लग रहा है कि किसी घटिया से घटिया फिल्म का कोई गुंडा हो, इस तरीके से उनके हाव भाव हैं। आंखों में सुरमा है, आंखें नीली है, और किस तरीके का गेटअप दिया गया है। वहीं पर डायरेक्टर को भी समझना होगा कि रामायण और कृष्ण लीला किस तरीके से लोगों के जनमानस में बसी हुई है, इतने भीतर तक उनके बसी हुई है, जिस तरीके से पहले के सीरियल में दिखाई गई है, ठीक उसी तरीके से अब लोग देखना चाहते हैं और ठीक उसी तरीके से ग्रंथों में भी लिखा गया है। परंतु इस फिल्म में तो कुछ उल्ट ही दिखाया जा रहा है।
आप राम को देखेंगे तो प्रभास अच्छे एक्टर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, परंतु आदि पुरुष में ऐसा लग रहा है कि शायद इनकी उम्र थोड़ी ज़्यादा है। आर आर फिल्म में आपने देखा होगा कि आर आर फिल्म में एक छोटा सा सीन राम बन के दिखाया गया था, तो आप सोचेंगे कि शायद आदि पुरुष में भी सीताराम राजू को ही मौका मिलना चाहिए था, परंतु आदि पुरुष फिल्म को देखकर ऐसा लग रहा है कि जानबूझकर शायद ऐसे विवाद बनाने की कोशिश की गई है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि बॉलीवुड को लेकर हमेशा से यह बात रही है कि हिंदुओं का अपमान खासकर ज़्यादा करता है, क्योंकि हर फिल्म में आप देखेंगे तो अपनी क्रिएटिविटी के नाम पर माँ दुर्गा को सिगरेट पीते हुए दिखाएंगे, वहीं पर शिव जी को आप किसी तरीके से भागते हुए दिखाएंगे। तो ये तमाम चीज़ें हैं जिसको लेकर ये आरोप लगते रहे हैं कि आप जानबूझकर इस तरीके से कर रहे हैं कि हिंदू धर्म को टारगेट करेंगे क्योंकि टीआरपी मिलेगी, इसको लेकर विवाद होगा। और आज के समय में सरकार भी ऐसी है जो कि हिंदू मुसलमान ज़्यादा कराने में मज़ा लेती है, तो क्या इस फिल्म को लेकर भी कुछ ऐसा ही है कि जानबूझकर ये किया गया हो? परंतु मुझे लगता है कि कुछ अच्छा किया जा सकता था, क्योंकि आज के ज़माने में जो कृष्ण लीला बनी है, महाभारत बनी है, आज के समय में बहुत ही लाजवाब बनी है। पहले के ज़माने में रामायण बनी थी और रामानंद सागर ने जो कृष्ण लीला बनाई थी वो भी बहुत बेहतरीन थी, परंतु उससे भी बेहतर आज के समय में बनाई गई है, क्योंकि ये किरदार ऐसे होते हैं लोगों के दिल में बस जाते हैं। आज भी राम का किरदार निभाने वाले अरुण गोयल जब कभी निकलते हैं तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पैर छूते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में राम की भी वही छवि है। मुझे लगता है कि आर आर के मुकाबले का बजट है, परंतु आर आर के मुकाबले बजट के बजाय आप राम के किरदार में अगर वही एक्टर ले आते तो बहुत ही बेहतर होता। बाकी आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला छोड़ा गया है, कमेंट धड़ाधड़ कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा।